नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिब्लियोफाइल के इस टेक्निकल प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज हमें अपना जो एनटीपीसी की टेस्ट सीरीज चलती है उसका पेपर 024531, 531 नंबर का जो पेपर है उसके सॉल्यूशन को लेकर। तो देखिए बात करते हैं क्या है पेपर के अंदर। पहले सवाल की तरफ चलते हैं। पहला सवाल है अपना, एक वर्ड दे रखा है इम्पेशेंस और हमसे पूछा है कि कौन सा एक शब्द बना सकते हैं। जब भी ऐसा प्रश्न आता है, हमारी बात हुई है, हमें चेक करना है कि सामने वाले ने बन सकता है या नहीं बन सकता, क्या पूछा है हमसे। तो फर्स्ट वर्ड को देखते हैं, इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है बनता हुआ, I M P A C T, सारे जो लेटर्स हैं इम्पैक्ट वर्ड के वो इसमें सम्मिलित हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है, बन रहा है, तो पहला ही मेरा आंसर निकल गया इसके अंदर। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। अगला सवाल बेस्ड ऑन वर्ड्स एनालॉजी का सवाल है। दो शब्द दे रखे हैं, एक शब्द है कोर्ट और दूसरा शब्द है जस्टिस, अदालत और न्याय। इनमें हमें एक सर्टेन रिलेशन को इस्टेब्लिश करना है और वही रिलेशन दूसरे शब्द के अंदर फाइंड आउट करना है। तो अदालत में क्या मिलता है दोस्तों? न्याय मिलता है। उसी प्रकार स्कूल, विद्यालय की अगर मैं बात करूं तो विद्यालय में हमें क्या मिलती है? शिक्षा मिलती है। तो सेकंड ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है अगेन एनालॉजी का सवाल है। दो शब्द दे रखे हैं, एक है जनवरी और एक है दिसंबर। तो अगर मैं महीनों की बात करूं तो महीनों में जनवरी पहला महीना होता है और दिसंबर लास्ट महीना होता है। तो मुझे एक ऐसा ही रिलेशन देखना है जिसमें जो पहला एलिमेंट है वो शुरुआती हो और फिर अंतिम हो। अगर मैं काउंटिंग की बात करूं तो काउंटिंग में 100 लास्ट नहीं होता, 100 के बाद में भी नंबर्स होते हैं। लेटर्स 26 होते हैं जिसमें पहला लेटर ए होता है और आखिरी लेटर जेड होता है। तो यहाँ मेरा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं हम। अगला सवाल दे रखा है एनालॉजी बेस्ड ऑन नंबर्स का सवाल दे रखा है और एक नंबर मिसिंग है, दोनों तरफ एक एक नंबर मिसिंग है। तो दोस्तों मुझे यहाँ एक नंबर लेना है और उस नंबर का मुझे रिलेशन बनाना है 1526 से। उसी प्रकार एक नंबर मैं लूँगा बी की जगह और उसका रिलेशन मुझे किससे बनाना है, 1627 से। Got it. नंबर्स के जब भी हम सवाल करते हैं तो सबसे पहले स्क्वायर, क्यूब और प्राइम नंबर्स की तरफ जाते हैं। इनमें कोई भी नंबर मुझे स्क्वायर नहीं दिखाई दे रहा, ना क्यूब दिखाई दे रहा और ना ही प्राइम नंबर दिखाई दे रहा है। तो हम डिफरेंस की तरफ चलते हैं। Got it. तो डिफरेंस की अगर बात करें, फर्स्ट ऑप्शन को यहाँ से अगर मैं पिक करूँ तो पहला नंबर है 1526 और दूसरा नंबर है 814। अगर मैं इनका डिफरेंस निकालूं तो डिफरेंस आ रहा है दोस्तों यहाँ पर 712। कितना डिफरेंस आया? 712। अगला नंबर अगर मैं लूँ, नंबर है 2335 और बाद वाला है 1623। अगर डिफरेंस की बात यहाँ भी करें तो देखो यहाँ भी डिफरेंस कितना आया दोस्तों, 712। तो दोनों तरफ डिफरेंस क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ आंसर चला जाएगा कि ये दो नंबर जो हैं, यहाँ मैं नंबर पुट करता हूँ एक ही जगह, इन दो नंबर का डिफरेंस और अगले दो, दो नंबर हैं उनका डिफरेंस क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा राइट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। पांचवा सवाल दे रखा है, एनालॉजी बेस्ड ऑन नंबर्स का सवाल है। 248 और 3 दोनों में रिलेशन इस्टेब्लिश करना है। तो देखो यहाँ रिलेशन क्या दिखाई दे रहा है, 24 डिवाइडेड बाई 8, 24 में अगर 8 का भाग लगाऊं तो भाग जाता है 3 बार। उसी प्रकार 32 डिवाइडेड बाई 8 करूं तो वैल्यू कितना आ जाएगी मेरी 4। तो थर्ड ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। छठा सवाल है मेरा, ऑड वन आउट का सवाल है। चार शब्द मुझे दे रखे हैं और उसमें से एक शब्द मुझे एलिमिनेट करना है। तो देखो पहला है रिंग, अंगूठी, नेकलेस, हार, आर्म बैंड, बाजूबंद और ज्वेलरी। तो ज्वेलरी को मैंने एलिमिनेट किया, आभूषण, ज्वेलरी को क्या बोला हमने, आभूषण। तो बाकी जो तीन शब्द है वो इसी कैटेगरी के अंदर आते हैं, रिंग, नेकलेस और आर्म बैंड सारे किस में आते हैं, ज्वेलरी के अंदर आते हैं। इनके लिए कॉमन वर्ड हो गया ज्वेलरी। तो मेरा आंसर गया यहाँ थर्ड ऑप्शन। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगेन ऑड वन आउट का सवाल है, बेस्ड ऑन वर्ड्स का सवाल है। चार शब्द है, कूदना, फिशिंग, मछली पकड़ना, नहाना और ड्राइविंग। तो मैं क्या करूँगा, इसमें ड्राइविंग को एलिमिनेट कर दूँगा। ड्राइविंग को क्यों एलिमिनेट किया कि, कि बाकी तीनों जो शब्द है वो मूवेबल एक्टिविटी है और वाटर बॉडीज से रिलेटेड एक्टिविटी है। वाटर बॉडीज मतलब पानी से संबंधित है, जिसमें नहाना आ गया, पानी में छलांग लगाना, कूदना आ गया और मछली पकड़ना आ गया। तो तीनों को मैंने एक ही ग्रुप में पुट किया कि मूवमेंट हो रहा है किसमें, रिलेटेड टू वाटर बॉडीज। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 की अगर मैं बात करूं, पेयर ऑफ वर्ड्स दे रखे हैं, ऑड वन आउट का सवाल है, एक ग्रुप को मुझे एलिमिनेट करना है। तो मैंने यहाँ देखा स्पोर्ट और ग्राउंड कि खेल कहाँ खेला जाता है, मैदान में, ड्रामा कहाँ किया जाता है, स्टेज पर, सिनेमा कहाँ देखा जाता है, स्क्रीन में, और रबर और इरेज, ये मेरा यहाँ मैंने क्या किया, यहाँ एलिमिनेट कर दिए। तो ये बाकी तीन तो कौन से पेड़ थे, परफॉर्मिंग प्लेसेस को इंडिकेट कर रहे थे कि कौन सा एक्टिविटी कहाँ पर की जाती है। तो डी ऑप्शन मेरा यहाँ एलिमिनेट हो गया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 9।
Again odd one out based on letters का सवाल है, चार ग्रुप मुझे दे रखे हैं। जब भी चार लेटर्स का सवाल आता है दोस्तों, सबसे पहला काम हम करते हैं एलिमिनेट करने के लिए पेयर ऑफ लेटर्स पे फोकस करते हैं हम, सबसे पहला काम। दूसरा हम चेक करते हैं मीनिंगफुल वर्ड, और मीनिंगफुल वर्ड के बाद हम चेक करते हैं डिफरेंसेस। डिफरेंस में हम चार तरह से डिफरेंसेस चेक करते हैं, first, second, third, fourth. First letter को थर्ड से और सेकंड को फोर्थ से, या फर्स्ट को फोर्थ से और सेकंड को थर्ड से। उसके बाद नेक्स्ट आता है, या तो हम स्वर चेक करते हैं वोवल, या क्या चेक करते हैं हम कॉन्सोनेंट को तवज्जो देते हुए चलते हैं। तो अगर मैं पेयर ऑफ लेटर्स की बात करूं तो देखो ई का जोड़ीदार आता है वी, डी का डब्ल्यू नहीं है ऐसा कुछ, यू का एफ आता है, वी से ई आता है नहीं है, एल से ओ दे रखा है, के से पी नहीं है। तो तीन मुझे तीन ऑप्शंस के अंदर पेयर ऑफ लेटर मिलने चाहिए थे जो नहीं है। नेक्स्ट मीनिंगफुल वर्ड मुझे बनता हुआ किसी से भी दिखाई नहीं दे रहा है। अब मैं बात करूं डिफरेंस की, तो यहाँ लॉजिक कौन सा जा रहा है दोस्तों, अगर मैं ई को एच से कंपेयर करूं तो प्लस थ्री हो रहा है, और डी को जी से कंपेयर करूं तो भी क्या हो रहा है प्लस थ्री। एल को ओ से कंपेयर किया अगेन प्लस थ्री है, के को एन से किया अगेन प्लस थ्री है, यू को अगर मैं डब्ल्यू से करूं तो यहाँ प्लस टू हो रहा है दोस्तों, और वी को एक्स से करें तो भी प्लस टू हो रहा है, क्यू को मैं अगर टी से रिलेट करूं प्लस थ्री हो रहा है, और पी को एस से करूं तो भी प्लस थ्री हो रहा है। तो तीन ऑप्शंस के अंदर हमने देखा फर्स्ट टू थर्ड और सेकंड टू फोर्थ, सेकंड से फोर्थ को अगर मैं रिलेट करता हूं तो तीन तीन लेटर्स का डिफरेंस है, तो यहाँ ऑप्शन थर्ड एलिमिनेट हो जाएगा कि ये बाकी से मैच नहीं कर रहा है। अगले सवाल क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलते हैं। अगेन ओड वन आउट का सवाल है और चार आकृतियां, उनमें से एक को एलिमिनेट करना है। अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन को देखूं तो यहाँ देखो एक रेक्टेंगल है यहाँ, एक दूसरा रेक्टेंगल है यहाँ है, मतलब जो एक डायग्राम उसमें दो डायग्राम्स है और दोनों कैसे हैं, सिमिलर डायग्राम्स हैं। यहाँ भी आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन में अवेलेबल है, सेकंड ऑप्शन में अवेलेबल है, थर्ड ऑप्शन में अवेलेबल है, फोर्थ ऑप्शन के अंदर अवेलेबल नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन की आकृति क्या होगी, यहाँ पर एलिमिनेट हो गई। सामान्य सा सवाल था काफ़ी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्लॉक से रिलेटेड सवाल है। किसी चर्च की घड़ी बारह घंटे बजने में, पेंडुलम क्लॉक की बात हो रही है जिसमें जो डोंग होता है लटकन होती है, जब घड़ी में एक बजते हैं तो वो एक बार टकराता है, एक बार साउंड करता है, दो बजे दो साउंड आती है, तीन बजे तीन साउंड आती है। तो इसने बोला बारह घंटे बजने में बाईस सेकंड का समय लेता है। घड़ी में बारह बजे तो डोंग टकराएगा बारह बार, मतलब बारह साउंड आएगी टन टन ऐसे करते हुए, और उसमें समय कितना लग रहा है, ट्वेंटी टू सेकेंड्स लग रहे हैं। क्लास में हमने सवाल किया तो मैंने बताया कि जो समय लगता है वो डोंग के टकराने में नहीं लगता, एक बार टकराने के बाद दोबारा जब वो लौटकर उसी जगह आता है तो समय उसके अंदर खपता है इसमें, ठीक है। तो देखो जब घड़ी में यहाँ दिया समय है ट्वेल्व ओ क्लॉक, तो बारह बार टकराएगा तो इंटरवल कितना आएगा, इलेवन। ये इंटरवल कितना आएगा, इंटरवल होगा इलेवन, और इलेवन इंटरवल के लिए कितना समय लग रहा है, बाईस सेकेंड। तो एक इंटरवल के लिए समय लगेगा बाईस बट्टा ग्यारह इक्वल्स टू टू सेकेंड्स। तो एक बार एक इंटरवल में कितना समय लगा यहाँ पर, दो सेकेंड। अब इसने हमसे पूछा क्या, जब, जब घड़ी में छः बजेंगे, छः बजेंगे मतलब डोंग टकराएगा छः बार, और छः बार टकराए तो इंटरवल कितना आएगा, एक कम आएगा इंटरवल। तो हमने लिखा सिक्स ओ क्लॉक, सिक्स ओ क्लॉक मतलब इंटरवल कितना है, फाइव इंटरवल है, और एक इंटरवल की वैल्यू हमने कितनी निकाली, दो सेकेंड। तो पाँच की कितना हो जाएगी, five into two equals to ten seconds. तो छः बजने में डोंग कितना समय लेगा, दस सेकेंड का समय लेगा। छः बार टकराने में कितना समय लेगा, दस सेकेंड का समय लेगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह है, चार बैग हैं, इनके नाम दे रखे हैं, सबका वजन अलग-अलग है, कंपैरिजन का सवाल है। तो चार पोजीशन में ले लेता हूँ, first, second, third and fourth. अब इसने बोला कि टी केवल एस से हल्का है। टी किससे हल्का है, एस से, मतलब सिर्फ एस टी से भारी है, एक ही वेरिएबल भारी है। तो टी को मैं फर्स्ट पोजीशन पे ले लूँगा, एस को सेकंड पोजीशन पे। कि इसने बोला कि टी केवल एस से भारी है, किस एस से हल्का है, तो गलत कर दिया, इसको थोड़ा सा मैं सही करता हूँ। टी किससे, एस से हल्का है, तो पहले लिया मैंने एस और उसके बाद किसको लिया, टी को, कि टी केवल एस से हल्का है। वी डब्ल्यू से हल्का है, तो डब्ल्यू भारी है किससे, वी से। फिर दे रखा है डब्ल्यू टी से हल्का है, डब्ल्यू टी से हल्का है, तो डब्ल्यू को लिया और उसके बाद किसको लिया, वी को लिया यहाँ। तो ये चारों जो बैग है उनका क्रम हो गया। अब इसने पूछा सबसे कम भार वाला, मतलब सबसे हल्का बैग कौन सा है, तो विजिबल है यहाँ वी फोर्थ पोजीशन के ऊपर है, तो सबसे हल्का बैग कौन सा है, वी। तो चौथा ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर गया। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। एक सीरीज दे रखी है मुझे नंबर्स की और कंडीशन दी गई है ऐसे कितने सेवन हैं, जिनके ठीक पहले आठ हैं, ठीक पहले आठ है, मतलब ये सेवन है और सेवन के ठीक पहले क्या है, आठ है, परंतु बाद में आठ नहीं है और इसके ठीक बाद में आठ नहीं होना चाहिए। गॉट इट? तो अपना फोकस किस पे रहेगा, सेवन पे, कि सेवन यहाँ है, सेवन के ठीक पहले एट है बट बाद में आठ नहीं है, तो एक तो ये फिक्स हो गया। फिर इसने बोला सात से पहले आठ यहाँ नहीं है, सात से पहले आठ है लेकिन बाद में आठ नहीं होना चाहिए, तो ये कंसिडर नहीं होगा। पहले आठ है बाद में आठ नहीं है तो ये कंसिडर होगा। सात से पहले आठ नहीं है, सात से पहले आठ है और बाद में नहीं है तो ये भी कंसिडर होगा। सात से पहले आठ नहीं है, सात से पहले आठ है लेकिन बाद में आठ है तो ये भी कंसिडर नहीं होगा। तो कितने सेवन ऐसे हैं इसमें, तीन सात ऐसे हैं जिनके ठीक पहले क्या है, आठ है और बाद में आठ नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। <coughs> अगला सवाल है सिटिंग अरेंजमेंट का। इसने बोला सात लोग हैं पंक्ति में बैठे हुए हैं और जब भी हमें फेसिंग नहीं देते हैं तो फेसिंग हम नॉर्थ एज्यूम करते हैं। नॉर्थ फेसिंग का मतलब है जो मेरा राइट है वही सामने वाले का होगा, जो मेरा लेफ्ट है वही सामने वाले का लेफ्ट होगा। अब इसने कहा ए डी और एफ के बीच है, तो जब भी ऐसा स्टेटमेंट आता है तो वो पॉसिबिलिटी को इंडिकेट करता है। यहाँ कहा है ए डी और एफ के बीच है, तो ए के राइट भी डी हो सकता है और ए के लेफ्ट भी डी हो सकता है। आगे कहा है सी एफ और जी के बीच है, सी एफ और जी के बीच है। आगे है जी सी और ई के बीच में है, जी सी और ई के बीच में है। नेक्स्ट दे रखा है तथा डी बी और ए के बीच है। डी किसके बीच है, बी और ए के, तो ये बी और यहाँ बी, तो डी बी और ए के बीच में है। बताइए कि पंक्ति के ठीक मध्य में कौन बैठा है। ऊपर दोनों ही अरेंजमेंट सही है, क्योंकि अगर कोई अरेंजमेंट गलत होता तो वो इसमें एलिमिनेट हो जाता। यहाँ मिड में एफ दिखाई दे रहा है, इसमें भी मिड में एफ दिखाई दे रहा है, तो पंक्ति के ठीक मध्य में कौन बैठा है, एफ वेरिएबल बैठा है। तो चौथा ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर का सवाल है, अगेन सिटिंग अरेंजमेंट का सवाल है। दे रखा है सात लड़के हैं, नाम उनके दे रखे हैं अभिषेक, साकेत, रवि, गौतम, कौशिक, राहुल और रंजन। एग्जाम में मुझे कभी भी उन नामों को नहीं पढ़ना है। फिर दे रखा है रंजन अभिषेक और कौशिक के बीच है। जब भी ऐसा स्टेटमेंट आता है, पिछले सवाल में भी था, तो ऐसा स्टेटमेंट पॉसिबिलिटी को इंडिकेट करता है। तो मैं लिखता हूँ यहाँ दो पॉसिबल, पॉसिबिलिटी बनाता हूँ। इसने कहा जो रंजन है वो अभिषेक और कौशिक के बीच है, अगेन रंजन को लिया, रंजन अभिषेक और कौशिक के बीच है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है राहुल जो बाएं सिरे पर है उसके और अभिषेक के बीच में केवल एक लड़का है। तो ये अभिषेक, ये एक लड़का और यहाँ कौन है? राहुल। और राहुल एक्सट्रीम लेफ्ट एंड पे है, मतलब राहुल के लेफ्ट में कोई दूसरा नहीं है। और अगर मैं इसमें करूँ तो राहुल, अभिषेक, एक आदमी और यहाँ कौन आया? राहुल। तो राहुल कहाँ आया? राइट एंड पे। और सामने वाला क्या बता रहा है? राहुल है लेफ्ट हैंड पे। तो ये वाला जो अरेंजमेंट है, ये अरेंजमेंट क्या हो गया? गलत। तो मुझे सिर्फ जो ऊपर दिखाई दे रहा है उसी अरेंजमेंट को फॉलो करते हुए चलना है। फिर इसने बोला कौशिक और रवि के बीच दो लड़के हैं, कौशिक और रवि के बीच दो लड़के हैं। तो देखो कौशिक यहाँ है, अगर मैं पहला लड़का, दूसरा लड़का और यहाँ रवि लूँ तो अब आप काउंटिंग करेंगे तो देखेंगे, देखो कितने वेरिएबल है, one two three four five six seven और एट। कितने वेरिएबल्स हो गए? एट। और सामने वाला कितना बता रहा है? सेवन। इसका मतलब राहुल यहाँ पर नहीं बैठेगा। तो राहुल कहाँ आएगा? कौशिक, पहला आदमी, दूसरा आदमी और यहाँ कौन आएगा? रवि आ जाएगा। Got it. Next दे रखा है गौतम रंजन के राइट बैठा है, गौतम रंजन के राइट है, रंजन यहाँ है। अब रंजन के राइट कौन से नंबर पे बैठा है ये बता नहीं रखा, तो रंजन और रंजन के राइट कौन बैठा है? गौतम बैठा है। तो यहाँ मैं गौतम को मेंशन कर देता हूँ। आगे दे रखा है रवि और साकेत के बीच तीन लड़के हैं, रवि और साकेत के बीच कितने लड़के हैं? तीन। तो रवि की पोजीशन है अपने पास, पहला लड़का, दूसरा लड़का और तीसरा लड़का। यहाँ कौन आया? साकेत। फिर बचा रंजन, आ, गौतम, तो गौतम रंजन के राइट है, तो गौतम को मैं साकेत के राइट में ले लेता हूँ। ठीक है, ये मेरा अरेंजमेंट हो गया। सवाल मेरे से पूछा है तो रवि बीच में है, रवि किन दो लोगों के बीच है? तो यहाँ विजिबल है रवि राहुल और अभिषेक के बीच में है। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। अच्छा सवाल है, प्रैक्टिस कीजिएगा इसकी सेपरेट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। अगला सवाल सीरीज फिलर्स का सवाल है। तो जब भी ऐसे सवाल आते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपना पहला काम होता है काउंटिंग करना। पहला काम क्या होता है? काउंटिंग करना। तो यहाँ फिफ्टीन लेटर्स है दोस्तों, प्रश्न में कितने अक्षर हैं? पंद्रह अक्षर है। पंद्रह अक्षर हो तो या तो तीन तीन की पेयरिंग करते हैं या पाँच पाँच की पेयरिंग करते हैं। मैं बाहर निकालता हूँ लेटर्स को, देखें अगर मैं इनके यहाँ स्ट्रक्चर लूँ कि A space A B space B C B C, अगर मैं तीन तीन के पेयर बनाऊँ one two three one two three one two three again one two three. अब हर एक पद में तीन तीन अक्षर है, तीन पोजीशन है। मैं सबको पढ़ता हुआ चलता हूँ। हम फर्स्ट फर्स्ट को कंपेयर कर सकते हैं, सेकंड को कर सकते हैं और थर्ड को भी कंपेयर करते हुए चल सकते हैं। तो यहाँ हमने देखा ए बी और सी, ए बी और सी।
तो इसका मतलब तीनों लेटर्स डिफरेंट हैं, तो यहाँ ए आना चाहिए और ए के बाद क्या आना चाहिए, बी, और यहाँ पर बी अवेलेबल नहीं है। इसका मतलब तीन तीन के पेयर नहीं बनेंगे। नेक्स्ट इसी को ही बाहर निकालते हैं वापस से। यहाँ अगर मैं चेक करूँ, अब अगर मैं पाँच पाँच के पेयर्स बनाऊँ, five again five and again five, got it. अब मैं पोजीशन को पढ़ते हुए चलता हूँ। देखो A B C, A B और सी, तो तीनों स्थान पे मुझे तीनों डिफरेंट लेटर्स दिखाई दे रहे हैं। तो जब तीनों डिफरेंट लेटर्स दिखते हैं तो हम तीन तरह की सीरीज़ लिखते हैं। पहली सीरीज होती है ए बी सी, दूसरा होता है बी सी ए और तीसरा होता है सी ए बी। Got it. अब यहाँ पहली सीरीज क्या है, A B C. Second series को अगर मैं फॉलो करूँ यहाँ पर, तो सेकंड सीरीज आप देखें, यहाँ देखो ए दे रखा है, राइट से अगर मैं चलूँ ए सी, तो बचा हुआ लेटर कौन सा आ जाएगा यहाँ पर बी। यहाँ देखें आप ए सी बी। थर्ड लेटर को देखें आप, ए दे रखा है, बी दे रखा है और सी दे रखा है। Got it. फोर्थ में अगर मैं चलूँ तो बी दे रखा है, सी दे रखा है और ए दे रखा है। आ रहा है कुछ समझ में? तो तीनों जो लेटर्स हैं हर पद में वो क्या होंगे, डिफरेंट होंगे इसमें। आगे चलें तो नेक्स्ट देखो यहाँ तीनों मिसिंग है, जो लास्ट वाला क्या है, तीनों ही मिसिंग है। तो हमने क्या क्या फिल किया उसको लेके चलते हैं। तो हम बी फिल कर चुके हैं सेकंड प्लेस के ऊपर, हमने किसको फिल किया है, बी को फिल किया है। तो सेकंड प्लेस के ऊपर, सॉरी फर्स्ट प्लेस पे हमने किसको फिल किया है, बी को। तो फर्स्ट प्लेस पे बी मुझे कहाँ दिखाई दे रहा है, एक डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है और एक सी ऑप्शन के अंदर मुझे दिखाई दे रहा है। Got it. उसके बाद हमने यहाँ फिलर्स में क्या लिया है, एक फिलर ही अभी हमने फिल किया है। Got it. और मेरे पास फिलर्स कितने हैं यहाँ पर, चार फिलर्स हैं। अब नेक्स्ट देखो, अगर मैं यहाँ इन दोनों ऑप्शंस को लेके चलता हूँ तो तीन जो फिलर्स है तीनों में लेटर्स कैसे आने, अलग-अलग लेटर्स आने हैं। तो यहाँ अगर मैं लूँ सी ए और बी, तो रिक्त स्थान में मेरे पास क्या आया, बी सी ए बी। तो फोर्थ ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। Got it. नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। लेटर्स का सवाल है, सीरीज का सवाल है। पिछला सवाल था जिसमें फिलर्स थे, यहाँ एक मिसिंग टर्म है, उसको फाइंड आउट करना है। तो जब भी हम इस वैरायटी की सीरीज के सवाल करते हैं तो हम फर्स्ट टू फर्स्ट कंपैरिजन करते हैं या फर्स्ट टू लास्ट। या तो मुझे फर्स्ट टू फर्स्ट कंपैरिजन करना होता है या मुझे फर्स्ट टू लास्ट कंपैरिजन करना होता है। फर्स्ट टू फर्स्ट कंपैरिजन को देखें तो देखो के से M plus two, again plus two, और अगेन प्लस टू, और प्लस टू करूँ तो यहाँ लेटर आ जाएगा क्यू, और क्यू लेटर मेरे पास बी और डी ऑप्शन में है, तो पहले दो ऑप्शन तो मैं एलिमिनेट कर देता हूँ। सेकंड को सेकंड से कंपेयर करूँ तो यहाँ प्लस थ्री हो रहा है दोस्तों, अगेन प्लस थ्री है, और अगेन प्लस थ्री करूँ तो यहाँ लेटर आना है एम, जो अवेलेबल किस में है, डी ऑप्शन के अंदर, तो डी ऑप्शन मेरा राइट आंसर चला जाएगा। थर्ड कंपैरिजन को हम चेक करते हैं तो देखो डब्ल्यू से टी दे रखा है, माइनस थ्री हो रहा है, टी से क्यू दे रखा है, अगेन माइनस थ्री, और अगेन माइनस थ्री करूँ तो लेटर क्या आ जाएगा एन, जो फोर्थ ऑप्शन के अंदर अवेलेबल है। अगले सवाल क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह सीरीज का सवाल है, नंबर सीरीज और सारे नंबर्स क्या हैं आसपास, और जब भी नंबर आसपास होते हैं तो हम क्या करते हैं उनका डिफरेंस लेके चलते हैं। तो अगर मैं यहाँ डिफरेंस की बात करूँ तो क्लियरली विजिबल है, माइनस फाइव है, यहाँ माइनस फोर है और यहाँ माइनस वन है, तो सीरीज मुझे कॉन्जिक्यूटिव दिखाई दे रही है। यहाँ मैं माइनस थ्री कर लूँ और फिर आगे मैं माइनस टू करूँ, माइनस थ्री करूँ तो नंबर क्या आएगा यहाँ पर ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन ऑप्शन फर्स्ट में अवेलेबल है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, अगेन मेरे पास सवाल है नंबर सीरीज का, नंबर्स आसपास दिखाई दे रहे हैं। जब भी नंबर्स आसपास दिखाई दें तो जो अभी पिछले सवाल में किया था वही अगेन मुझे रिपीट करना है, मुझे इनका डिफरेंस लेते हुए चलना है। तो पहले दो नंबर्स हैं उनमें डिफरेंस विजिबल है, फोर आ रहा है, अगले दो नंबर में डिफरेंस आठ है और आगे वाले दो नंबर्स में डिफरेंस आ रहा है सोलह। तो यहाँ सीरीज़ क्या बन रही है कि जो डिफरेंस आ रहा है वो टू एक्स होते हुए चल रहा है। इसको डबल किया हमने, इसको डबल किया, इसको डबल करेंगे तो अगला जो डिफरेंस आएगा वो थर्टी टू का आएगा। तो इन दो नंबर्स में डिफरेंस किसका आना है थर्टी टू, तो मेरी वैल्यू बनेगी सिक्सटी सिक्स। वैल्यू क्या बनेगी सिक्सटी सिक्स। दोनों ही सवाल आसान थे यहाँ पर। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। अगला सवाल कैलेंडर का सवाल है, दे रखा है एक मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को शुक्रवार हो तो एक मार्च दो हज़ार को कौन सा दिन होगा। डबल डेट का सवाल है, चूंकि इसमें नंबर ऑफ डेज और मंथ सेम है, नंबर ऑफ डेज और मंथ सेम हो तो हम डिफरेंस वर्षों में लेके चल सकते हैं, पहला तरीका। दूसरा तरीका होता है कि पहले मैं एक मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे का वार निकालूं, उसके बिहाफ पर मैं एक मार्च दो हज़ार का वार फाइंड आउट करूं। तो हम फर्स्ट मेथड को फॉलो करते हैं कि दे रखा है एक मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे, इसको शुक्रवार है और पूछा किसका है, एक मार्च दो हज़ार का मेरे से वार पूछा है। तो करेंगे क्या यहाँ, सबसे पहले हम जाएंगे एक मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे, एक मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे और फिर इससे दो हज़ार। तो देखो यहाँ कितने वर्षों का अंतर है, एक वर्ष का अंतर है और दोनों ही स्टैंडर्ड ईयर है, नाइन्टी सेवन भी स्टैंडर्ड है और नाइन्टी एट भी स्टैंडर्ड है। तो यहाँ रिमाइंडर आएगा वन, नाइन्टी एट से मैं नाइन्टी नाइन में जाऊँ, दोनों ही स्टैंडर्ड ईयर है, अगेन यहाँ रिमाइंडर आएगा वन, निन्यानवे से मैं कहाँ गया दो हज़ार, तो एक वर्ष का अंतर है। अब हमें देखना है फरवरी किसके काम में आएगी, तो फरवरी यहाँ काम में किसकी आएगी, टू थाउजेंड की, और वो है एक लीप वर्ष है, क्योंकि नाइन्टी नाइन का प्रोग्राम तो मार्च के बाद में शुरू हो रहा है, तो मार्च के बाद अप्रैल मई जून, तो फरवरी किसके काम में आएगी टू थाउजेंड की, और टू थाउजेंड कैसा है स्टैंडर्ड, सॉरी लीप ईयर है, और लीप ईयर में रिमाइंडर कितना आएगा दो, लीप ईयर में रिमाइंडर कितना आया दो, तो टोटल रिमाइंडर कितना आया मेरे पास फोर, तो फ्राइडे प्लस फोर करूँ तो आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों ट्यूसडे। तो ऑप्शन बी मेरा यहाँ पर राइट आंसर निकल जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। अगला सवाल देखें, डाइस का सवाल है और दो डाइस दे रखी है और हमसे पूछा है कि फाइव के अपोजिट कौन सा नंबर होगा। दोनों डाइस को कंपैरिजन करें तो हमने यहाँ देखा कि टू टू थ्री थ्री दो नंबर समान है, और जब किन्हीं दो पासों में दो नंबर समान होते हैं, दो सतह समान होती है, तो बची हुई दोनों सतह एक दूसरे के विपरीत होती है। तो यहाँ फाइव के अपोजिट क्या नंबर आना है दोस्तों, सिक्स आना है। तो पाँच के अपोजिट कौन सा नंबर जाना है, छठा नंबर यहाँ पर जाना है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अगला सवाल है, आ, क्यूब का सवाल है, एक छः सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को एक सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे छोटे घनों में विभाजित किया जाता है। डायमेंशन है six into six into six और काटा उसको one into one into one में। विभाजन से पूर्व घन को लाल रंग से रंगा गया है। सारी सतहों पर कैसा रंग किया गया है, लाल, केवल एक ही प्रकार का रंग है इसके ऊपर। बताइए कि ऐसे कितने घन होंगे जिनकी तीन से ज़्यादा सतह हैं, तीन से ज़्यादा सतह रंगीन हो। तो हमने पढ़ा है एक सतह रंगीन होती है, दो सतह रंगीन होती है और तीन सतह रंगीन। और चौथा ऑप्शन आता है कलरलेस। चौथा ऑप्शन कौन सा आता है, कलरलेस। क्यूब में एक भी ऐसा डाइस नहीं होता काटने के बाद कि जिसकी तीन से ज़्यादा सतह रंगीन हो। तो आंसर चला जाएगा यहाँ पर नन, ऐसा एक भी नहीं होता है जिसमें तीन से ज़्यादा सतह क्या हो, रंगीन हो। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। वेन डायग्राम का सवाल है, तीन वेरिएबल्स है मेरे पास, एक दे रखा है फैंस ऑफ टेनिस, टेनिस के प्रशंसक, दूसरा दे रखा है क्रिकेट प्लेयर और तीसरा दे रखा है स्टूडेंट। तो अगर मैं इनमें रिलेशंस बनाऊं, और जब भी हम रिलेशंस बनाते हैं तो तीन तरह के स्टेटमेंट बोलते हैं। पहला रिलेशन हम बोलते हैं सम आर का रिलेशन होता है, दूसरा हम बोलते हैं रिलेशन होता है ऑल are का, और तीसरा हम बोलते हैं नो वन का। कितने तरह के रिलेशंस होते हैं? तीन तरह के रिलेशंस। अगर मैं बात करूं टेनिस के प्रशंसक और क्रिकेट के खिलाड़ी, तो जो क्रिकेट का खिलाड़ी होता है वो टेनिस का प्रशंसक हो सकता है, ठीक है, और किसी दूसरे स्पोर्ट्स का भी हो सकता है। तो यहाँ रिलेशन आया सम आर. क्या आया? सम आर, कि कुछ क्रिकेट के खिलाड़ी जो है वो टेनिस के प्रशंसक हो सकते हैं। फिर अगर मैं रिलेशन बनाऊं विद्यार्थी और टेनिस के प्रशंसक, तो इनमें भी रिलेशन कैसा आया? सम आर, कि कुछ विद्यार्थी क्रिकेट के प्रशंसक हो सकते हैं। और जब मैं रिलेशन बनाऊं स्टूडेंट और क्रिकेट के खिलाड़ी, तो यहाँ भी रिलेशन क्या है दोस्तों? सम आर, कि कुछ स्टूडेंट क्रिकेट के खिलाड़ी हो सकते हैं, कुछ किसी दूसरे गेम के हो सकते हैं। तो यहाँ तीनों वेरिएबल्स में कैसा रिलेशन है? सम आर का रिलेशन है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है सिलॉक्स का सवाल है मेरे पास, और दो मेरे पास स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है सभी जानवर पक्षी है, और दूसरा बोल रहा है कुछ जानवर मनुष्य है। जब भी एक वेरिएबल किन्हीं दो स्टेटमेंट में कॉमन हो तो सबसे पहले हम प्रायोरिटी देते हैं जो सम वाला स्टेटमेंट उसको लिखने की। तो यहाँ क्या कहा गया है कि कुछ जानवर मनुष्य हैं। नेक्स्ट दे रखा है सभी जानवर पक्षी हैं, सभी जानवर पक्षी हैं। Got it. तो यहाँ पक्षी और मनुष्य में भी रिलेशन आ रहा है कि कुछ पक्षी जो हैं वो मनुष्य को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो मेरे से पहला पूछा है कि कुछ मनुष्य पक्षी हैं, कुछ मनुष्य पक्षी है। तो यहाँ हम देख सकते हैं ये मनुष्य और ये पक्षी। तो रिलेशन कैसा आया कि कुछ मनुष्य पक्षी हैं और कुछ पक्षी मनुष्य हैं। तो दोनों ही कंक्लूजन क्या है यहाँ पर सही है। तो सेकंड ऑप्शन मेरा राइट आंसर हो जाएगा कि फर्स्ट और सेकंड दोनों ही फॉलो करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है बोर्डमास का सवाल है, और जब भी हम बोर्डमास का ऐसा सवाल देखते हैं तो हमने काफ़ी बार बोला है आपको वीडियो के अंदर कि मुझे ये देखना है कि सामने वाले ने इक्वेशन बैलेंस करने के लिए बोला है या गलत इक्वेशन का पूछा है। तो इसने पूछा है कौन सा समीकरण सत्य है, क्योंकि काफ़ी सवालों के अंदर ये भी पूछा जाता है कि कौन सा असत्य है। फाइन, तो सॉल्व करते हैं। और जब भी हम ऐसे सवाल करते हैं सबसे पहले मुझे मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न के ऊपर फोकस करना होता है, ठीक है। तो जहाँ गुणा है वहाँ मुझे भाग करना है, तो यहाँ से वैल्यू कितनी आएगी, और जहाँ भाग का निशान है वहाँ मुझे क्या करना है, इनटू करना है। तो ये तीनों वेरिएबल्स को अगर मैं बनाऊँ तो ये वैल्यू ऐसे बननी है दोस्तों, four into ten upon five, तो यहाँ वैल्यू कितना निकल कर आई, एट। ये वैल्यू कितना आई, एट। अब आगे हम अगर इसको चेक करें तो thirty minus five plus eight करूँ तो थर्टी एट माइनस फाइव किया तो थर्टी थ्री, तो पहला मेरा क्या है, गलत है। ये कैलकुलेशन इमेजनरी होनी चाहिए, पेन नहीं चलाना होता है इनके अंदर। फिर अगर मैं जाऊँ सेकंड को चेक करूँ तो देखो यहाँ फाइव इंटू फोर है, और यहाँ five ten divided by five है, तो ये वैल्यू कितना आया ट्वेंटी और ये वैल्यू कितनी है टू। इसको लिखता हूँ मैं तो हमने लिखा thirty minus twenty plus two, तो थर्टी टू माइनस ट्वेंटी में करूँ तो वैल्यू आनी है ट्वेल्व, तो सेकंड वाला ऑप्शन भी क्या है यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट की बात करें तो अगर मैं इन तीनों को सॉल्व करूँ तो देखो four into ten upon five, तो ये वैल्यू कितना आई एट, यहाँ मैं एट लिखता हूँ। अब इसको हम चेक करें तो इसने दे रखा है thirty plus five minus eight, answer ये भी सिक्सटी टू नहीं आ रहा है मेरा यहाँ पर, तो बचा हुआ ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन क्या जाएगा, राइट आंसर जाएगा। बट चूंकि हम यहाँ चेक कर सकते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो हमें इसको चेक नहीं करना है। तो यहाँ डिवीजन है और वैल्यू आई सिक्स, और यहाँ मल्टीप्लिकेशन है, यहाँ वैल्यू आई फोर्टी और यहाँ मैंने लिखा फाइव, तो फोर्टी सिक्स माइनस फाइव करूँ तो वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टी वन। तो डी जो इक्वेशन है वो यहाँ राइट है मेरी। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की बात करें। डायरेक्शन का सवाल है, दे रखा है गांव बी जो गांव के ए के नॉर्थ में है, किसके नॉर्थ में है, ए के नॉर्थ में। तो मैंने सबसे पहले लिया ए और ए के नॉर्थ में कौन है, बी। आगे दे रखा है गांव सी जो गांव बी के ईस्ट में है, बी के ईस्ट में कौन है, सी, तो ये बी है और बी के ईस्ट के में अंदर कौन है, सी। गांव डी जो बाएं हैं गांव ए के, जो ए विलेज है उसके लेफ्ट में कौन है, डी, तो ए के लेफ्ट में किसको पुट किया, डी को। अब हमसे पूछा है गांव सी के सापेक्ष में, किसके रेस्पेक्ट में पूछा है, सी के रेस्पेक्ट में पूछा है कि सी के रेस्पेक्ट में डी की डायरेक्शन क्या है। तो ये सी है और सी के रेस्पेक्ट में डी इस डायरेक्शन में आ रहा है दोस्तों, और ये डायरेक्शन कौन सी है, साउथ वेस्ट। डायरेक्शन कौन सी आ रही है, ये डायरेक्शन अगर आप देखें तो ये डायरेक्शन है साउथ वेस्ट, हिंदी में कहेंगे दक्षिण पश्चिम। तो साउथ वेस्ट सी ऑप्शन मेरा यहाँ पर राइट आंसर है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। ब्लड रिलेशन का सवाल दे रखा है, हायरार्की बना के हमें चेक करना है। पहला दे रखा है ए बी की पत्नी है, तो मुझे बी की पत्नी ड्रॉ करना है, ये बी और बी की पत्नी कौन है, ए। नेक्स्ट दे रखा है सी डी की पत्नी है, सी पत्नी है डी की, तो डी हो गया उसका पति। नेक्स्ट दे रखा है बी सी का पुत्र है, तो सी का पुत्र है तो डी का भी पुत्र हो जाएगा। बी पुत्र है किसका, सी का, और बी की पत्नी है ए। दोनों हायरार्की को कंबाइन कर देता हूँ। ई ए का पुत्र है, ई पुत्र है किसका, ए का, तो यहाँ इसको ड्रॉ किया हमने। बताइए डी का ई से, ई कॉल करेगा किसको? डी को, क्योंकि रिलेशन कौन बताता है दोस्तों? रिलेशन वो वेरिएबल बताता है जिससे रिलेशन पूछा जाता है। तो यहाँ रिलेशन किससे पूछा गया? ई से। तो ई कॉल करेगा <coughs> किसको? डी को। तो ये इसको क्या बोलेगा? ये ई का पिता है और ये पिता का पिता है, और पिता के पिता को क्या कहते हैं हम? ग्रैंडफादर। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ राइट आंसर जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है काउंटिंग ऑफ फिगर्स, जिसमें मुझे ट्रायंगल्स को गिनना है। तो सबसे पहला तरीका है मैं इसको अप्रोच कैसे करूं, तो मैं क्या करता हूं कि ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इससे इसको दो भागों में बांटता हूं। एक भाग की तरफ मैं गिन लूँ पहले ट्रायंगल्स और उसके बाद दूसरे की तरफ गिन लूँ। अब गिनने का तरीका क्या होता है, मैं इन पे नंबरिंग कर देता हूँ। देखो मैं पॉइंट्स लिखता हूँ, ए है, यहाँ बी है, फिर यहाँ सी है, डी लिया, ई लिया, एफ, जी और एच। Got it. यहाँ ये बी इसको इंडिकेट करता है, यहाँ पर ये सी है और ये डी है। सारे पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर लिया। अब सबसे पहले मैं कहाँ से चलूँगा? ए से। एक बिंदु से चलना हम शुरू करते हैं। मैं यहाँ से चलता हूँ और इस रास्ते पे चलता हूँ। तो देखो ट्रायंगल्स क्या-क्या बने वो मैं लिखते हुए चलता हूँ। ए एफ बी एक ट्रायंगल बना। उसके बाद इसी रास्ते पे मैं दोबारा चलता हूँ तो ए एफ सी ये दूसरा ट्रायंगल बना। इसी से वापस चलता हूँ तो ए जी और सी तीसरा बना। इसको भी मैंने क्या किया, एक ऐसा स्ट्रक्चर इस वर्टिकल लाइन से मैंने इसको अगेन दो भागों में बांट लिया। Got it. तो मैं पहले एक तरफ गिन के चलता हूँ, उसका टू एक्स में कर दूंगा फिर। तो ए से ए एफ बी बना, ए एफ सी बना और ए जी सी बना। अगला मैंने लिया दोस्तों, मैं बी से शुरू करता हूँ तो बी एफ सी बना और उसके बाद सी से अगर मैं शुरू करूँ या एफ से शुरू करूँ तो एफ जी सी बना। तो एक तरफ कितने बने पाँच, दूसरी तरफ भी कितने बने पाँच, तो पाँच और पाँच कितने हो गए दस। अब अगर मैं दोनों को कंबाइंड करता हूँ तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है ए जी और ई, एक ट्रायंगल और बना। तो एक तरफ कितने ट्रायंगल्स बने दोस्तों, एक तरफ नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बने इलेवन। एक ऊपर की तरफ कितने ट्रायंगल है इलेवन, ऊपर वाले हिस्से में कितने हैं ग्यारह, तो नीचे वाले हिस्से में भी कितने आएंगे ग्यारह, तो ग्यारह और ग्यारह कितने हो गए यहाँ पर बाईस। अब मैं क्या करूँगा, इनको कंबाइंड करूँगा। तो कंबाइंड करने पे आप ट्रायंगल देख सकते हैं, यहाँ मैं एक वेरिएबल और पुट कर देता हूँ आई। कंबाइंड करने पे ये जो वर्टिकल लाइन है इसके लेफ्ट में जो ट्रायंगल बन रहे हैं उसका मैं टू एक्स कर दूंगा। तो लेफ्ट में देखो ट्रायंगल्स अगर आप देखें फिर यहाँ मैंने लिया जी। तो देखो पहला ट्रायंगल बन रहा है ए एफ जे, दूसरा बन रहा है ए जी आई और तीसरा बन रहा है C F J, C F J. Vertical line के लेफ्ट में तीन ट्रायंगल बने, A F J, C F J और ए जी आई, तीन ट्रायंगल बने, तीन लेफ्ट में तो तीन ही राइट में हो जाएंगे। तो थ्री प्लस थ्री कितना हुआ सिक्स, तो ट्वेंटी टू प्लस सिक्स मैं करूँ तो मेरी वैल्यू कितनी है यहाँ पर ट्वेंटी एट। तो थर्ड ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। गॉट इट। जितने पॉइंट्स हैं उनको लिख रखे हैं, हाईलाइट किया है, वापस से इस सवाल को आराम से देखें और समझें। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है आयु का सवाल है, जो बोर्ड मास में हम एरिथमेटिक के सवाल है उसके अंदर कंसिडर करते हैं। दे रखा है राम की आयु श्याम की आयु से दोगुनी है। तो वर्तमान आयु की अगर मैं बात करूं तो यहाँ मैं इसको लेके चलता हूँ, स्केल पे लिया कि ये प्रेजेंट को इंडिकेट करता है और प्रेजेंट में इसने बता रखा है कि राम की आयु श्याम की आयु से दो गुनी है। तो राम अनुपात श्याम वो आया टू इज टू वन। दस वर्ष पूर्व है, पास्ट की तरफ अगर मैं जाऊं और कितना पीछे जाऊं, दस साल। दस वर्ष पूर्व है राम की आयु श्याम की आयु, तो दस साल पहले राम और श्याम का अगर अनुपात निकालूं तो अनुपात दे रखा है चार अनुपात एक। अनुपात कितना दे रखा है चार अनुपात एक। तो हमसे पूछा है राम तथा श्याम की वर्तमान आयु क्या है। देखो यहाँ डिफरेंस कितना है तीन और यहाँ डिफरेंस कितना है एक, और ये जो यूनिट्स का डिफरेंस है इसको मुझे क्या करना है, इक्वल करना होता है। तो यहाँ मैं इसको क्या करूँगा, इंटू थ्री कर लूँगा। तो ये वैल्यू कितनी आई सिक्स इज टू थ्री, कितनी आई सिक्स इज टू थ्री। अब यहाँ भी डिफरेंस थ्री का है और यहाँ भी डिफरेंस कितने का है थ्री का, तो डिफरेंस हो गया इक्वल। अब देखो राम की दस वर्ष पहले यूनिट कितना था चार, और चार से कितना बना छः, चार से कितना बना छः, तो कितना यूनिट का इंप्रूवमेंट हुआ, दो यूनिट्स का इंप्रूवमेंट हुआ। तो हमने क्या चेक किया, two units equals to ten years. दस वर्ष पहले चार यूनिट थी राम की आयु, जो वर्तमान में कितनी है छः, तो दो यूनिट का इजाफा हुआ दस वर्षों में। व्हाट इट मीन्स कि one unit will be equal to five years. तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगी पाँच वर्ष के। गॉट इट। एक यूनिट पाँच के बराबर है तो छः यूनिट कितना हो जाएगी तीस। एक यूनिट पाँच के बराबर है तो तीन यूनिट कितने के बराबर हो जाएगी पंद्रह की। तो राम की वर्तमान आयु तीस है और श्याम की वर्तमान आयु कितनी है पंद्रह। तो थर्ड ऑप्शन मेरा यहाँ पर राइट आंसर निकल जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी।
अगला सवाल है, एक वर्ड दे रखा है, एक सॉरी चार लेटर्स दे रखे हैं और इन चार अक्षरों से इसने दे रखा है प्रत्येक का केवल एक बार उपयोग करते हुए, मतलब रिपीट रिपीट नहीं करेंगे हम किसी भी लेटर को, कितने सार्थक अंक बनाए जा सकते हैं। तो देखो जब भी हम ऐसा सवाल करते हैं क्लासरूम में आपको क्या सिखाया है, लेटर है चार, तो चार लेटर्स का अरेंजमेंट होता है फैक्टर फोर, और फैक्टर फोर की वैल्यू कितनी आती है ट्वेंटी फोर। मतलब अगर चार अक्षर हो तो उससे कुल कितने शब्द बनेंगे चौबीस, और चार अक्षरों से अगर चौबीस बनते हैं तो एक अक्षर से कितने में बनेंगे छः, एक अक्षर से कितने शब्द बनेंगे छः। तो पहले मुझे एस से सिक्स बनाने, फिर डी से बनाने, ई से बनाने और यू से बना के चलना है। गॉट it, ये आपको सिखाया है तो उसी को मैं फॉलो करता हूँ। सबसे पहले मैंने लिया एस डी ई यू, तो एस से छः बनेंगे तो मैं एस को सिक्स टाइम लिखता हूँ दोस्तों। फिर हम क्या करते हैं, इनको इंटरचेंज करते हुए चलते हैं, आप भी साथ साथ बनाते चलें मेरे। ये मैंने छः बनाए एस से। अगला मैं बनाता हूँ डी से, तो अगर मैं डी को पहले लिखता हूँ तो बाकी के तीन लेटर बाद में आने, और डी से मुझे छः बनाने हैं तो डी को मैं सिक्स टाइम सबसे पहले लिख लूँगा। अब बाकी जो रिमेनिंग तीन लेटर्स हैं उनको मैं अरेंज करते हुए चलता हूँ। एस से दो बनने हैं, फिर ई को पहले शिफ्ट किया, फिर रिमेनिंग जो दो हैं उनको इंटरचेंज किया, यू को पहले उतारा और उसके बाद बाकी दो को इंटरचेंज किया। नेक्स्ट से अगर मैं बात करूं तो ई को मैंने पहले पुट किया, बचे हुए लेटर्स लिखे, तो ई को मुझे लिखना है छः बार लिखना है, एस यू डी, डी को लिया तो S U, U S, U S D और यू डी एस. एक लेटर बचा है यू, तो मैं यू को यहाँ लिख के चलता हूँ। यू को अगर मैं पहले लूँ तो एस डी ई, यू से छः बनने हैं तो मैं क्या करूँगा, यू को छः बार पहले लिख लूँगा। अब बचे हुए लेटर्स हैं तीन, तीन का अरेंजमेंट होता है छः तरह से, तो एस, फिर इनको इंटरचेंज किया। एस के बाद में हम क्या करेंगे, डी को पुट करेंगे, तो डी को लिया तो एस ई, अब दोनों लेटर्स को इंटरचेंज करेंगे और फिर ई को पहले लिया एस डी और फिर डी एस। अब मुझे जो चौबीस तो बन गया, मुझे सेलेक्ट करना है कि कौन सा मीनिंगफुल होगा। तो यहाँ देखो क्या दे रखा है, कुछ अगर आपके समझ में एक वर्ड दे रखा है शूट, क्या दे रखा है शूट, बेसिक वर्ड होता है सू, बेसिक वर्ड क्या होता है? सू। सू का मतलब होता है मुकदमा दायर करना या कोर्ट में देखना। सू का मतलब क्या होता है? मुकदमा दायर करना या कोर्ट में देखना। एक यहाँ बन रहा है ड्यूज, बकाया जिसे हम बोलते हैं। ई से कोई भी मीनिंगफुल नहीं बन रहा है और यू से बन रहा है यूज्ड। यू से क्या बना? यूज्ड। तो कितने मीनिंगफुल वर्ड्स बने? तीन मीनिंगफुल वर्ड्स बने। तो थर्ड ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर, फोर्थ ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर हो जाएगा कि इससे तीन मीनिंगफुल वर्ड्स बनेंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। कुल पैंतीस सवाल आते हैं। अगला सवाल है, घड़ी का, क्लॉक का सवाल है और मेरे से घड़ी का रिफ्लेक्शन पूछा है। गॉट इट? मेरे से क्या पूछा है इसने दिया है, यदि किसी घड़ी में साढ़े नौ का समय हुआ तो उस घड़ी के प्रतिबिंब में क्या दिखाई देगा? उस घड़ी के प्रतिबिंब में क्या दिखाई देगा? और प्रतिबिंब में इसने मेंशन नहीं कर रखा है कि कौन सा है, तो मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ कि जो उसका मिरर रिफ्लेक्शन है घड़ी का, ठीक है, दर्पण जो प्रतिबिंब है मिरर रिफ्लेक्शन के अंदर मुझे क्या दिखाई देगा। तो जब भी हम मिरर रिफ्लेक्शन का सवाल करते हैं तो क्या करते हैं कि मिरर रिफ्लेक्शन के सवाल के अंदर जो गिवन टाइम होता है उसका सम हम 12 आवर्स के इक्वल करके चलते हैं। गिवन टाइम का सम कितना करते हैं? 12 आवर्स के इक्वल करते हैं। तो 9:30 को मुझे अगर 12 बनाना हो तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसमें मिनट्स ऐड करूँगा कितना, 30। तो 30 30 60 मिनट्स इक्वल्स टू हो गया वन आवर, नाइन प्लस वन टेन, बचा कितना 2, तो इसका रिफ्लेक्शन कितना जाएगा दोस्तों, दो बजकर तीस मिनट इसका रिफ्लेक्शन जाएगा। और वाटर रिफ्लेक्शन की बात करें तो वाटर रिफ्लेक्शन में हमारी बात हुई है कि अगर मिनट की सुई का मान 30 मिनट या उससे कम होता है तो उसको 18:30 में से घटाते हैं। तो 18:30 में से मैं किसको घटाऊं, अगर 9:30 को घटाऊं तो यहाँ तो वैल्यू कितना है 0 0 और इधर वैल्यू कितना आया 9, इधर वैल्यू कितना आया 9। 9 वाला मेरे पास ऑप्शन कोई है नहीं। अगर आप ऐसे सोचो कि उसमें कौन सा रिफ्लेक्शन पूछा है तो दोनों वैल्यूज़ आपको निकालनी पड़ेगी, दोनों में से एक ही वैल्यू मिल रही है आपको, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। अगला सवाल दे रखा है, एक डायग्राम है और उसका मिरर रिफ्लेक्शन पूछा है और मिरर वेस्ट में रखा है, इसका मतलब मुझे राइट टू लेफ्ट आना है। मुझे कहाँ से कहाँ आना है, राइट टू लेफ्ट। और मेरे पास तीन स्ट्रक्चर है, वन बाई वन मैं इनको फॉलो करते हुए चलता हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इस स्ट्रक्चर की, तो ये जो लेफ्ट में है वो राइट वाली साइड के ऊपर आएगा और ये शेडेड पार्ट अंदर है तो ये वाला हिस्सा क्या होगा, इसमें शेडेड रहेगा अंदर वाला हिस्सा। तो फर्स्ट ऑप्शन के अंदर है, सेकंड के अंदर है, थर्ड में नहीं है और फोर्थ में भी नहीं है। दो ऑप्शन मेरे एलिमिनेट हुए। हमारी बात हुई है जब भी नॉन वर्बल के सवाल करें तो जो गलत है उसको हटाते हुए चलते हैं। अब अगर मैं एरो की बात करूं, जो एरो ऐसा दिखाई दे रहा है, जब इसका रिफ्लेक्शन आएगा तो ये एरो मुझे ऐसे दिखाई देगा। तो ऐसा बी ऑप्शन के अंदर नहीं है, फर्स्ट ऑप्शन के अंदर अवेलेबल है। तो ऑप्शन पहला मेरा राइट आंसर जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 33।
अगेन मेरे सामने सवाल है पेपर कटिंग फोल्डिंग का, और इसमें एक स्ट्रक्चर दे रखा है कि जब आपने फाइनली इसको ऐसे नीचे की तरफ फोल्ड किया और उसके बाद ऐसा किया, तो जब इसको अनफोल्ड हम करेंगे तो ये स्ट्रक्चर मेरे सामने ऐसे आना है दोस्तों, ऐसे। ये स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर जो है वो ऐसे बनना है, और जब ये हिस्सा वापस खुलकर इधर जाएगा तो ये स्ट्रक्चर ऐसे बन जाएगा, एक रोम्बस जैसा आकार बन जाएगा, जिसके अंदर आप देखें ये साइड में देखो इसके बाहर की तरफ कुछ भी नहीं है, ये प्लेन है पूरा, यहाँ पर भी प्लेन है, बट इन चार ऑप्शंस के अंदर तो गिवन ही लाइंस दे रखी है। तो ऑप्शन फर्स्ट मेरा यहाँ पर राइट आंसर चला जाएगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, आज के पेपर का सेकेंड लास्ट सवाल। एक डायग्राम दे रखा है जिसका one by four part missing है। तो देखो जब भी हम ऐसे सवाल करते हैं तो हमने दो चीज़ें सीखी है कि या तो यहाँ ऊपर वाले हिस्से का रेप्लिका आएगी, मतलब वाटर रिफ्लेक्शन आएगा, या जो लेफ्ट वाला हिस्सा है उसकी मिरर इमेज यहाँ आनी है। तो ये ऊपर वाला हिस्सा तो यहाँ क्लियरली विजिबल है, नहीं आएगा क्योंकि ये दोनों रेप्लिका है। तो ये लेफ्ट वाला हिस्सा किधर आएगा, राइट की तरफ। अब लेफ्ट वाला जब मैं हिस्सा राइट की तरफ लूँ तो देखो अगर हम देखें कि यहाँ ये जो लाइन है स्लेंटिंग लाइन है वो सबसे पहले ऐसे आनी है, फिर ये जो स्क्वायर दिखाई दे रहा है ये स्क्वायर बनना है, और ये जो लाइन है ये लाइन ऐसे स्ट्रक्चर आना है। तो ऐसा स्ट्रक्चर जहाँ अवेलेबल हो उसी के ऊपर फोकस करके चलते हैं। ऐसा स्ट्रक्चर देखो यहाँ नहीं है, स्क्वायर नहीं बन रहा है, यहाँ बन रहा है, यहाँ नहीं बन रहा और यहाँ भी नहीं बन रहा। तो ऑप्शन सेकंड मेरा यहाँ पर राइट आंसर चला जाएगा। अंतिम सवाल की तरफ चलते हैं आज के पेपर के 35। एम्बेडेड फिगर का सवाल है, एक स्ट्रक्चर दे रखा है, चार ऑप्शन अवेलेबल है, मुझे बताना है कौन सा ऑप्शन इस फिगर में हिडन है। गॉट इट? तो देखो सबसे पहले अगर मैं इसको लेके चलूँ तो मुझे स्ट्रेट लाइन चाहिए, एक वर्टिकल लाइन चाहिए। वर्टिकल लाइन मुझे ये दिखाई दे रही है यहाँ पर। फिर एक स्ट्रक्चर ये बना रखा है इसने ऐसा, और उसके बगल में एक छोटी सी टेल है। तो यहाँ ये डायग्राम मुझे मिल रहा है, आगे मुझे जाने की इसमें ज़रूरत फील नहीं हो रही है। तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ राइट आंसर चला जाएगा। गॉट इट? अगर मैं फोर्थ को देखूँ तो मुझे सबसे पहले एक डमरू जैसा स्ट्रक्चर चाहिए। तो डमरू जैसा स्ट्रक्चर ये है, बट यहाँ वर्टिकल लाइन नहीं है, तो यहाँ अवेलेबल नहीं है। जिगजैग अगर मैं देखूँ और ये हॉरिजॉन्टल लेके अगर लाइन में चलूँ तो हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पर है, इसमें जिगजैग कोई भी स्ट्रक्चर मेरे पास चल रहा नहीं है। गॉट इट? तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Got it? Thank you everyone. आज के पेपर के ये सवाल थे 35, अच्छे से समझे सारे सवालों को। नेक्स्ट पेपर में फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट 35 क्वेश्चंस के साथ। अपना ध्यान रखें और मुस्कुराते रहें। नमस्कार।